क्या गदर टू के बाद सनी देओल लेकर आएंगे बॉर्डर टू? सच में आपको ऐसा नहीं लगता कि गदर मचने के बाद सनी पाजी बॉर्डर पर लड़े? विल मैं हुमनीशो और मैं आपको कुछ ऐसा बताने जा रहे हूँ जिसके बाद आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे वैसे सनी देओल लेमानो बॉक्स आफिस अपने नाम कर लिया है रिवीज के बाद से ही मॉर्णिं से लेकर नाइट तक के सारी शोस हाउसपूल हो रहे है ऐसे में गदर्टू आने वाले दो दिनों में 300 करोड का आकड़ाद जरूर पार कर जाएगी और अगर इसी रफ्तार से ये फिल्म चलती रही तो 500 करोड के क्लब में शामिर होने से इसे कोई भी नहीं रोग सकता ऐसे सनी बाजी के उम्र 65 एज है और इस उम्र में अपने फिल्मी करियर में ऐसी ब्लॉक्बॉस्टर फिल्म देना उनके लिए और डिरेक्टर जेपी दत्ता के लिए किसे बिग मोमेंट से कब रही विल आपको याद दिरादू की जेपी दत्ता सनी देओल की फिल्म बॉर्डर के डिरेक्टर और को प्रोडूजर भी थे अब गदर्व के बाद बॉर्डर टू के बारे में सोचना गलत का हुआ ऐसे ही गदर्व के बाद सनी देओल की बॉक्बॉस्टर फिल्म में लोगों के और भी जयादा नजर में आ और और गदर के बाद तो suny पाजी को और भी ज्यादा सोचना पड़ेगा कि कौन सी फिल्म करें और कौन सा क्याक्टर चुनें हमें असा लगता है कि अगर बॉर्डर टू बनी तो किस पर बेस्ट होगी ये भी सवाल है लेकिन बॉर्डर टू के बारे में सोचते हैं मेरे दिमाग में फट से एक बात आई और वो है इस पाकिस्तान के साथ इंडिया का वर्ड और बांगलादेश की मुक्ति जिसके लिए अप्रॉक्सिमेटली 93 3,000 पाकिस्तानी सहीनिकों को बंदी बना दिया गया था बॉर्डर टू में सनी पाजी इंडियन फोस के जनरल ओफिसर लेफ्टेन जनरल जगदित सिंग अरोडा के रोल में देख सकते हैं जो 1971 में पाकिस्तान के साथ थर्ड बॉर के दारान जनरल ओफिसर कमांड इंचीव थे उनकी बजो से पाकिस्तान की जबर्दस थार हुई और इस पाकिस्तान में आंग फोस के बजो से बांगलादेश का निर्मान हुआ विल स्टोरी और सनी देवल की फिल्मों का कुरीज देखते हुए बॉर्डर टू प्लोग बुस्टोर साभीत हो सकती हैं विल आपके क्या रहा हैं? डू कॉमेंट और फॉलो कोईमोई